नवश्कार और अदब दोस्तों मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं इस्टी न्यूज टीवी जैसे कि आप जानते हैं कि हम चिटफंड से रिलेटेड हर इक न्यूज आपके लिए लेकर आते हैं दोस्तों आज जो हम न्यूज लेकर आएं वह 2013 से जो डेड़ दर्जन से जादा चिटफंड कंपनिया बंद पड़ी हैं उन पर ये एक बड़ी अच्छे न्यूज तैनिक जागरंड से आई है तो दोस्तों न्यूज सुनाने से पहले आप से नुरोदय की चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चल से के की पूरी खबर क्या है तो दोस्तों आपक कोट के निर्देश पर उक्त मामले की जाच के लिए सी बी आई को लगां लगाया गया था यह सुरी दोस्तों सी बी आई को यहां पर लगाया गया था गौंडा नगर थाना छेत्र में चिटफंड कंपनी संलाइट संसाइन रोज वैली साहीं फाइनस अपना परिवार अध्यम से निमेशकों को पैसे दोगने करने का लालज दे कर करोणों का चूना लगाया था बाद में इस मामले को ततकाली उपायुक्त की होड़ से कमपनियों के खिलात प्रात मिता दर्जी कराई गई थी 2017 में हाई कोट के निर्देस पर पूरे मामले को सी बी आई को सूप दिया गया था बावजूद इसके सी बी आई ने इन चार वर्सों में किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई इसमें कहीं सफैद पोस भी के नाम भी सामने आये थे लेकिन वे सभी सी बी आई की गिरफ से दूर है बाराल अभी सी बी आई की टीम गॉंडा में कैम्प कर इस मामले के अनुसंदान को आगे बढ़ाएगी साथ ही कमपनियों के खिलाब परियाब तर शाक्षिया जुटा क कर कोर्ट में कागजात जमा करेगी ताकि इस मामले में निवेशकों को सिग्र नियाय मिल सके अनुसंदान को लेकर स्थी बी आई दिकारियों ने कुछ भी बोलने से इंकार किया सिर्फ इतना काय कि अनुसंदान सही दिसा में जा रहा है सूत्रों से मिली जानकारी का नुस सार दो दिनों में करीब एक दर्जन लोगों के बयान कलम बंद किया गया है मही नियशकों के दावे से संबंदित कागजातों को सत्यापन किया गया है दोस्तों ये बड़ी लैटर्श न्यूज जो हम आपके लिए लेकर आए है वे दैनिक बासकर से आईए न्यूज आपको पसंद आए तो चैनल को सबस्क्राइब और लाइक करनो ना भूने साथ के साथ हमारी बैल आइकन का बटन दबाए ताए कि हमारे दुवारा बनाएगे हर एक च्ट्ट फंट पर जो भी वीडियो हम बनाए वो पहुंचे सबसे पहले आपके पास तो मिलता है नैक्स्ट वी जे मतने